अफसोसनाक वाक़या पेश आया है नेशनल बैंक ज़्यादा के अंदर। उसके बारे, उस केस की तफसीलात के बारे में आपको आगाह करना है। कल सुबह नौ बजे के करीब पुलिस को इतला मिली कि नेशनल बैंक ज़ैदा के अंदर मौजूद सिक्योरिटी गार्ड जो रात को ड्यूटी के ऊपर डिप्लॉयड था वहाँ पे, उसकी डेड बॉडी बैंक के वॉशरूम के अंदर से मिली। और इनिशियली पुलिस ने जो तफ्तीश की उससे हमें अंदाज़ा हुआ कि एक मर्डर केस है जिसके अंदर सिर्फ सिक्योरिटी गार्ड को कत्ल किया गया है वॉशरूम के अंदर, और जबकि सेफ़ और जिस कमरे के अंदर सेफ़ है और उसके उस कमरे का जो दरवाज़ा है वो बिल्कुल इंटैक्ट था। और पुलिस ने केस की तफ्तीश स्टार्ट की। मीन वाइल एक बजे के करीब बैंक का मैनेजर और कैशियर दोनों बैंक में हाज़िर हुए और जब उन्होंने सेफ़ को खोला अपनी दोनों की चाबियों से तो मालूम हुआ कि बैंक के सेफ़ से भी एक करोड़ और चौदह लाख रुपया गायब था। पुलिस ने केस रजिस्टर किया, बैंक रॉबरी के अंदर तीन सौ छियानवे केस के अंदर रजिस्टर किया और इसकी तफ्तीश का आगाज़ किया। दौरान तफ्तीश हमने ये देखा कि जो बैंक का डीवीआर है उस डीवीआर को भी, जिससे कैमरे कनेक्टेड होते हैं, उसको भी नामालूम मुलजमान ने सिक्योरिटी गार्ड को कत्ल करने के बाद डीवीआर अपने साथ ले गए। इस केस के अंदर जो है एसपी इन्वेस्टिगेशन की सरबराही में डीएसपी फ़ारूक और एसएचओ नाजिम और तमाम इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने बेहतरीन तफ्तीश का मुजाहरा किया और with in twenty four hours case को वर्कआउट किया। और तफ्तीश के दौरान हमारे सामने एक सबूत मिला जिसके तहत हमें पता चला कि जो सिक्योरिटी गार्ड का जो सुपरवाइज़र है जिसका नाम मखदूम है और वो बेसिकली पंजपीर का रहने वाला है, वो इस कत्ल के अंदर इन्वॉल्व था और जिसने एक दिन रात पहले सिक्योरिटी गार्ड से मिल मिलाप तो नहीं किया था, बल्कि सॉरी सिक्योरिटी गार्ड के साथ बातचीत करके बैंक के अंदर रात को एंटर हुआ और वहाँ पे उसको कत्ल किया। कत्ल करने के बाद उसके पास सेफ़ की डुप्लीकेट चाबीज़ मौजूद थी। उन डुप्लीकेट चाबीज़ के थ्रू उसने बैंक से सारा कैश निकाला और जाते हुए बैंक का जो डीवीआर है उसको भी साथ ले गया। पुलिस ने केस वर्कआउट किया, मुलजिम को अरेस्ट किया और मुलजिम के कब्ज़े से एक करोड़ और सात लाख रुपये अब तक रिकवर किया है और वेपन ऑफ ऑफेंस जो कि इस मर्डर में इस्तेमाल हुआ है उसको भी रिकवर कर लिया। बैंक रॉबरी के अंदर तीन सौ छियानवे केस के अंदर रजिस्टर किया और इसकी तफ्तीश का आगाज़ किया। दौरान तफ्तीश हमने ये देखा कि जो बैंक का डीवीआर है उस डीवीआर को भी, जिससे कैमरे कनेक्टेड होते हैं, उसको भी नामालूम मुलजमान ने सिक्योरिटी गार्ड को कत्ल करने के बाद डीवीआर अपने साथ ले गए। इस केस के अंदर जो है एसपी इन्वेस्टिगेशन की सरबराही में डीएसपी फ़ारूक और एसएचओ नाजिम और तमाम इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने बेहतरीन तफ्तीश का मुजाहरा किया और with in twenty four hours case को वर्कआउट किया और तफ्तीश के दौरान हमारे सामने एक सबूत मिला जिसके तहत हमें पता चला कि जो सिक्योरिटी गार्ड का जो सुपरवाइज़र है जिसका नाम मखदूम है और वो बेसिकली पंजपीर का रहने वाला है, वो इस कत्ल के अंदर इन्वॉल्व था और जिसने एक दिन रात पहले सिक्योरिटी गार्ड से मिल मिलाप तो नहीं किया था, बल्कि सॉरी सिक्योरिटी गार्ड के साथ बातचीत करके बैंक के अंदर रात को एंटर हुआ और वहाँ पे उसको कत्ल किया। कत्ल करने के बाद उसके पास सेफ़ की डुप्लीकेट चाबीज़ मौजूद थी। उन डुप्लीकेट चाबीज़ के थ्रू उसने बैंक से सारा कैश निकाला और जाते हुए बैंक का जो डीवीआर है उसको भी साथ ले गया। पुलिस ने केस वर्कआउट किया, मुलजिम को अरेस्ट किया और मुलजिम के कब्ज़े से एक करोड़ और सात लाख रुपये अब तक रिकवर किया है और वेपन ऑफ ऑफेंस जो कि इस मर्डर में इस्तेमाल हुआ है उसको भी रिकवर कर लिया गया है और जो बैंक का डीवीआर था वो भी उसके घर से रिकवर कर लिया।